डूबती अर्थव्यवस्था को मजबूत करने की कोशिश में लगी मोदी सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल के दूसरे बजट को शनिवार को पेश किया। इस दौरान कई मुद्दों पर बात हुई, वहीं कई प्रावधान और योजनाओं का भी ऐलान किया गया। वहीं सरकार की ओर से इस बजट को ऐतिहासिक बताया जा रहा है और विपक्ष की प्रतिक्रिया इस पर साफ है। कांग्रेस ने इस बजट को फिजूल बताया है, साथ ही ये कहा कि इसमें रोजगार और किसानों के लिए कुछ नहीं है। राहुल के इस बयान के बाद साफ दिखाई देता है कि विपक्ष और खासकर कांग्रेस इस बजट से खुश नहीं, लेकिन कांग्रेस के ही दिग्गज नेता को बजट से बहुत खुशी मिली है। उन्होंने इस बजट को आम लोगों के हित में बताया है। वहीं राहुल गांधी का कहना है कि इस बजट में आम आदमी को राहत नहीं है, तो शशि थरूर का कहना कुछ और ही है। जी हाँ, कांग्रेस सांसद और पूर्व मंत्री शशि थरूर ने कहा कि इस बजट से देश के मध्यम वर्ग को थोड़ी राहत मिली है। थरूर ने नए इनकम टैक्स छूट पर कहा कि इससे आम मध्यम वर्ग को थोड़ी राहत मिलेगी। हालांकि पूरे बजट में वो ज़्यादा खुश नजर नहीं आए। इसी बजट पर समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव भी ज़्यादा खुश नहीं दिखाई दिए। उनका कहना है कि सरकार ने किसानों के लिए कोई खास ऐलान नहीं किया है। इस बजट से किसानों को कोई फायदा नहीं होगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.